बॉम्बे चौपाटी का सूखा भेल सुनके पानी आगया ना मूँ में प्यास, टमाटर, धन्यापती, नमकीन वाली चना दाल, सूखी पूरी के टुकडे और अगर सीजन में अविलिबल है तो फिर कटा हुआ कच्चा आम इन सब को मिलाके उसमें मुर्मुरा डालके इसे जो चटकारा देती है वो है इसकी चटनी तो आईए बनाते हैं इसका चटनी पाउडर जो बनाने में तो आसान है ही और आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेर जरूर कीजिए और चैनल को भी सब्स्राइब कीजिए तो चटनी का जो बेज है वो है दाडिया का मतलब घुने चने का जिसे चटनी दाल भी कहते हैं जिसे हमने मिक्सी जार में ले लिया है अब इसमें डालेंगे एक छो 15-15 नोटाचमाश मिर्च का पेश्ट दो बड़े चमाश 10-12 कड़ी पते 1-4 अधृफ कप भुदिने के पते नपकीन में अच्छे से सुखा लें फिर इस्तमाल करें वर sug हो जाएगी अब इन सब को महीन पाऊडर में पीश ले पानि मट्टा लिए elbow तो हमारा सुखी भेल का चटनी पाउडर पीस की तैयार है आप इसे एड़ टाइट कंटेनर में भरके फुरिज के अंदर स्टोर कर सकते हैं तो बॉंबे चोपाटी की भेल के अँआ सुखी भेल के चटकारे लेजिए अब घर पे है ना आसान फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ